बोलो जय श्री राम, बोलो बाबा हनुमान की जय। हर साल चैत्र पूर्णिमा को hanumanjayanti का त्योहार मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि हनुमान जी आज भी सशरीर धरती पर मौजूद हैं, इसलिए इसे hanumanjanmotsav कहना भी गलत ना होगा। कहते हैं बजरंग बली का नाम लेने से ही दुख, संकट, भूत, पिशाच कोसों दूर भाग जाते हैं। तभी तो तुलसीदास ने हनुमान जी को लेकर लिखा है, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा। इसका अर्थ है हनुमान जी में हर तरह के कष्ट, ताप को दूर करने की क्षमता है। आइए अब हम जानते हैं कि इस बार hanumanjayanti किस दिन मनाई जाएगी, इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है और पूजन विधि क्या है। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र पूर्णिमा 23 अप्रैल 2024 को सुबह तीन बजकर पच्चीस मिनट पर प्रारंभ होगी और 24 अप्रैल को यानी अगले दिन सुबह पाँच बजकर अट्ठारह मिनट पर इसका समापन होगा। तो ऐसे में hanumanjayanti का त्योहार 23 अप्रैल को यानी कि मंगलवार के दिन मनाया जाएगा। hanumanjayanti जब मंगलवार या शनिवार के दिन पड़ती है तो इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। hanumanjayanti पर बजरंग बली की पूजा के दो शुभ मुहूर्त रहने वाले हैं। पहला शुभ मुहूर्त सुबह के वक्त रहेगा, जबकि जो दूसरा शुभ मुहूर्त है वो रात्रि काल में है। तो पहला शुभ मुहूर्त है 23 अप्रैल को सुबह नौ बजकर तीन मिनट से दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट तक, और जो दूसरा शुभ मुहूर्त है वो है रात को आठ बजकर चौदह मिनट से नौ बजकर पैंतीस मिनट तक। तो आप इन दोनों शुभ मुहूर्त में से कभी भी हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं। अब हम जानेंगे हनुमान जी की पूजन विधि, उस दिन की जाने वाली पूजन विधि। hanumanjayanti पर सुबह स्नान आदि के बाद बजरंग बली की पूजा का संकल्प लें। हनुमान जी की पूजा अबुझ मुहूर्त देखकर ही करें। सबसे पहले उत्तर पूर्व दिशा में चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं। हनुमान जी के साथ श्री राम जी के चित्र की स्थापना अवश्य करें, क्योंकि हनुमान जी बिना राम जी के कहीं नहीं चलते। हनुमान जी को लाल और राम जी को पीले फूल अर्पित करें। लड्डू के साथ साथ तुलसी दल भी अर्पित करें। पहले श्री राम के मंत्र ओम राम रामाय नमः का जाप करें, फिर हनुमान जी के मंत्र ओम हिम हनुमते नमः का जाप करें।
बरगद के पेड़ का एक पत्ता लें और इसे अच्छे से साफ कर लें। इसके बाद पत्ते को भगवान हनुमान के सामने रख दें, पूजा करें और उसके बाद इस पत्ते पर केसर से प्रभु श्री राम का नाम लिखें। पूजा समाप्त होने के बाद इस पत्ते को अपने पर्स में या फिर पैसों के स्थान पर रख दें। ऐसे करने से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। हनुमान जयंती के मौके पर जो लोग व्रत रख रहे हैं उन्हें पूरे दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना होता है। इस दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर भगवान श्री राम, माता सीता व हनुमान जी का स्मरण करें और व्रत का संकल्प लें। घर में पूजा के स्थान पर हनुमान जी की मूर्ति स्थापित करें, विधिवत पूजा करें, हनुमान जी को शुद्ध जल से स्नान करवाएं। फिर सिंदूर और चांदी के वर्क के साथ अबीर, गुलाल, चंदन और चावल चढ़ाएं। इसके बाद सुगंधित फूल और फूलों की माला चढ़ाएं एवं नारियल चढ़ाएं। फिर केवड़ा व अन्य सुगंधित इत्र लगाएं। हनुमान जी मूर्ति के वक्षस्थल यानी हृदय वाले स्थान पर चंदन से श्री राम लिखें। इसी तरह श्रद्धा पूर्वक जो भी चढ़ाना चाहते हो वो हनुमान जी को चढ़ाएं। हनुमान जी की पूजा के बाद चालीसा, हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ करें, बजरंग बाण का पाठ करें। आखिरी में हनुमान जी को नैवेद्य लगाकर आरती करें और लोगों को प्रसाद बांटें। अब हम जानेंगे कि हनुमान जयंती का महत्व क्या है। हिंदू धर्म में हनुमान जयंती का विशेष महत्व है। इस पर्व को शक्ति, भक्ति और निष्ठा का प्रतीक माना जाता है। इस दिन हनुमान जी की विधिवत पूजा करने से व्यक्ति को हर तरह की बाधाओं से मुक्ति मिल जाती है और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही भगवान श्री राम भी प्रसन्न होते हैं और कुंडली में मंगल ग्रह की स्थिति मजबूत होती है। ऐसा माना जाता है कि भगवान हनुमान का जन्म सूर्योदय के समय हुआ था। इसी कारण इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सभी कामों से निर्वृत्त होकर स्नान आदि करने के साथ हनुमान जी की विधिवत पूजा की जाती है। इसके साथ ही हनुमान चालीसा मंत्र आदि पढ़ने से वो जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं। तो बोलो बाबा हनुमान की जय, श्री राम जी की जय, सीता माता की जय, बाबा हनुमान की जय। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और आगे भी ऐसे यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलता रहे। बोलो बाबा हनुमान की जय, जय बजरंगबली हनुमान।